मद्यप्रदेश में महिलाओं को लुभाने वाली योजनाएं की चर्चा देश भर में हैं और अब देखिए ना लाडली बहना योजना अब 21 साल से अधिक उम्रवाली विवाहित बहनों को लाब मिलेगा वही कॉंग्रेस के पास भी इस वर्ग को साधने केलके योजनाएं हैं और सियासत का फोकस महिला मद्दाता पर क्यों हैं देखिए वारे खास रपोर लाडली बहना को फिल सौगाद सियासत में बढ़ लही बहनों की बाद क्या है योजनाव का चुनावी कनेक्शन पीज़ेपी और कॉंग्रेस दोनों में कॉंपटीशन चमलपुर में शुक्रवार को मुख्यमंती शिवरासिंग चौहान ये बड़ी खोशना की बेजन आशिरवार यात्रा में शामिर होने आये थे और यहां से एलान कर दिया कि अब 21 साल से अधिक अब विवाहित महिलाओ को भी लाड़ी बहना में चोड़ा जाएगा सवाल यही है कि आखिर महिलाओ पर राज़नी इतनी फोकस क्यों है क्योंकि कॉंग्रेस भी नारी सम्मानी रोशना की सरी महिलाओ को साथ रही है बाज़बा और कॉंग्रेस तोनों ही रच्टितिक दलों के साथ अधिम देश के चुनाव में पहनी पार एंट्री कर रही आमार्ती पार्टी की निशाने पर महिलाओ कोटर है लेकि सियासत भी कि कोई किसी जोज सही भी ठैरा रहा है अचा जो जूट गए उनके नाम भी जोड़ दिये जाएंगे अपने पात पैसे की कमिन हो एक बात एक गोल्पना संस्कारदानी से कर रहा हूँ अभी बाहित अमारी कई बहने है अब उनका नाम भी सियोजना में जोड़ा जाएगा नेवंबर में होने वाले विधान सबाद चुनाओं में महिलाओं की दूनिकान में नायक रहने वाली है इसकी मुखे वजे चुनाओं में पोश्टों के मुटाबले महिला मत आताओं की संघ्या में सिर्फ 3.9-4.5 परिक्षत का अंतर होना है इसकी रश्टों दल महिलाओं को फोकस करने वाली वोजनाओं का एलान करने और उनिक लागू करने में जुटे पूए है और बोट आनेश 24-7 मुपार